दर्शकों, अब हम तुम कब जाओगे अतिथि पाठ के भाषा अध्ययन पर थोड़ी दृष्टिपात करें। इसका भाषा अध्ययन पे थोड़ी सी चर्चा करते हैं। इसमें कुछ नए शब्द आए हैं। निश्चित तौर पे बच्चों आपने भी उसको कहीं ना कहीं लिखा होगा या अंडरलाइन रेखांकित कर दिया होगा। आगमन, जिसका अर्थ होता है आना। किसी का दिल्ली से बम्बई में आगमन हुआ, अर्थात कोई दिल्ली से बम्बई में आया। निसंकोच, अर्थात संकोच रहित, बिना संकोच के। अपने माता पिता से आपको अपनी बातें निसंकोच कह देनी चाहिए। नम्रता शब्द है। नम्रता अर्थात नत होने का भाव, स्वभाव में नरमी का होना। वाक्य हम बना सकते हैं, आप भी बना सकते हैं। शिक्षक के समक्ष छात्र या छात्राओं को नम्रता प्रदर्शित करनी चाहिए। अगला शब्द है सतत, अर्थात निरंतर या लगातार। विद्यार्थियों को अच्छे से अच्छे परिणाम लाने के लिए, अच्छे से अच्छे नागरिक बनने के लिए सतत प्रयास प्रयास करते रहना चाहिए। इस प्रकार से इसको हम कर सकते हैं और भी बहुत सारे वाक्य बना सकते हैं। आतिथ्य अर्थात आवभगत या मेहमान नवाजी, जैसा कि इस पाठ में देखा गया है, लेखक ने आतिथ्य किया उसका जो अतिथि आया था। तो अतिथि का जो आतिथ्य करता है अर्थात उसकी आवभगत करता है, उसकी मेहमान नवाजी करता है, उस संदर्भ में आतिथ्य शब्द का प्रयोग हुआ था। एस्ट्रोनॉट्स, जैसा कि मैंने चर्चा के दौरान बताया भी, यहाँ पर अंतरिक्ष यात्री से इसका मतलब था अंतरिक्ष यात्री जो चंद्रमा पे गए थे उस यात्री के बारे में चर्चा कर रहे थे। आपने भी पढ़ा होगा कि जुलाई, संभवतः जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में जो पहले तीन अंतरिक्ष यात्री गए थे चंद्रमा पर, उनका संदर्भ आया था इसमें। ये एक अंग्रेजी शब्द है जिसका अर्थ वो होता है जो अंतरिक्ष में जाता है। अंतरंग अर्थात घनिष्ठ, गहरा। उदाहरण के तौर पे हम कह सकते हैं इस्माइल गोपाल का अंतरंग मित्र है। आशंका अर्थात किसी बात का भय, डर, खतरा।
इस समय हर व्यक्ति को इस बात की आशंका है कि कहीं वह कोरोना से न पीड़ित हो जाए, है कि नहीं? इस प्रकार से आप दूसरे वाक्य भी बना सकते हैं। मेहमान नवाजी अर्थात अतिथि सत्कार, इसका वाक्य आप बना सकते हैं। छोर अर्थात किनारा या सीमा, कहते हैं ना रस्सियों के दो छोर, एक इधर का छोर एक उधर का छोर, या नदियों के दो छोर, इस प्रकार से। कुछ और शब्द देखते हैं। भावभीनी अर्थात प्रेम से ओत प्रोत। जब विद्यालय में कक्षा बारहवीं के या कक्षा दसवीं के, जहाँ तक भी विद्यालय है, वहाँ के छात्र छात्राएँ मार्च के महीने में वहाँ से जाते हैं तो पूरा विद्यालय उनको एक भावभीनी विदाई देता है। इस प्रकार से इसका व्यवहार किया जा सकता है। अगला शब्द है आघात अर्थात चोट या प्रहार। लेखक ने कहा है ना इसमें, यह आघात मेरे लिए अप्रत्याशित था। एक शब्द और आ गया, अप्रत्याशित अर्थात आकस्मिक, अनसोचा, जिसके बारे में नहीं सोचा गया था। इसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। मार्मिक अर्थात मर्मस्पर्शी। इस पाठ में लेखक ने अतिथि जो आता है, यदि उसके अंदर आतिथ्य, अतिथि का वह गुण न हो कि कुछ समय रुक के चला जाए, तो किस तरह की पीड़ा से जो मेज़बान है, किस तरह की पीड़ा से गुजरता है, उसका बड़ा एक अच्छा मार्मिक चित्रण किया है। आप समझ गए होंगे मार्मिक अर्थ का शब्द, शब्द का अर्थ, और कुछ इस प्रकार के और वाक्य बना के इसका आप अभ्यास कर सकते हैं। अगला शब्द है सामीप्य। सामीप्य अर्थात निकटता या समीपता। अगला शब्द है औपचारिक, दिखावटी या रस्मी। बहुत सी बातें होती हैं जो औपचारिक होती हैं, बहुत सारी बातें होती हैं जो औपचारिक होती हैं, क्योंकि उसमें दिखावटीपन ज़्यादा है या रस्म के रूप में हो रहा है। जैसे कि औपचारिक बातचीत और अंतरंग बातचीत, इसमें जो फ़र्क होता है उससे आप समझ सकते हैं औपचारिक बातचीत का अर्थ क्या है। औपचारिक शब्द का अर्थ दिखावटी है, रस्मी है, इसका वाक्य में प्रयोग कीजिए। निर्मूल अर्थात मूल रहित, बिना जड़ का। कई बार कुछ बातें होती हैं जो निर्मूल होती हैं, जिनको हम अफवाहें कहते हैं, है कि नहीं? इसका प्रयोग भी आप कर सकते हैं। मोहन ने फकीर से कहा, आपकी बातें निर्मूल हैं, आपके आरोप निर्मूल हैं, अर्थात मूल रहित है, बेसलेस कहते हैं जिसको हम अंग्रेज़ी में। कुछ और वाक्य बनाइए आप। कोनलों अर्थात कोनों से। अगला शब्द है सौहार्द, मैत्री या हृदय की सरलता। ये शब्द कुछ थे, कुछ और शब्द लेते हैं। जैसे शब्द है रूपांतरित। जैसा कि इसके पढ़ने में, पाठन से ही स्पष्ट हो रहा है, रूप अंतरित, जिसका रूप या आकार बदल दिया गया हो। लेखक ने कहा है ना कि हमारे संबंधों में, हमारी भावनाओं में जिस तरह का रूपांतरण हुआ, भावनाएँ संक्रमण के दौर से गुजरी, इसका अर्थ बहुत स्पष्ट हो जाता है। आप इसका प्रयोग कीजिए, वाक्य बनाइए, प्रयोग कीजिए। अगला शब्द है ऊष्मा। बहुत ही नया ज़रूर है, किंतु बहुत सरल शब्द है, अर्थात गर्मी, तपन, तपिश, ठीक है। अगला अगला वक्त, अगला शब्द है संक्रमण। संक्रमण अर्थात एक स्थिति से दूसरी स्थिति में जाना, उसको हम बोलते हैं, या एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाना, उसको बोलते हैं संक्रमण। आजकल कोरोना की बातचीत चल रही है कि संभवतः कोरोना अभी संक्रमण के दौर से गुजर रहा है, अर्थात एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, दूसरे व्यक्ति से तीसरे व्यक्ति, तीसरे व्यक्ति से चौथे व्यक्ति समाज में फैल रहा है, इसको हम बोले संक्रमण हो रहा है। गुंजायमान अर्थात गूंजता हुआ, ठीक है। ये कुछ शब्द थे। अब हम कुछ मुहावरे लेते हैं जिसका लेखक ने बड़ा अच्छा प्रयोग किया है। मिट्टी खोदना अर्थात अहित कर देना। वाक्य इस प्रकार से हो सकता है, मैंने हमेशा तुम्हारी भलाई चाही और तुम जीवन भर मेरी ही मिट्टी खोदते रहे, है कि नहीं। अगला एक और हम ले सकते हैं, फीका पड़ना अर्थात कमज़ोर होना। उम्मीद है कि जुलाई के बाद कोरोना का असर फीका पड़ जाएगा। पीड़ा पी लेना अर्थात दुख को सह लेना। एक प्रयोग इस प्रकार से है, कृष्ण ने संबंधों की खातिर भरी सभा में अपमानित होने के बाद भी अपमान की पीड़ा को पी लिया। अगला मुहावरा, आँखें बड़ी होना अर्थात गुस्सा हो जाना। समय पर काम नहीं होने से मैनेजर की आँखें बड़ी हो गई, अर्थात कोई गुस्सा हो जाए तो बोलते हैं आँखें बड़ी हो गई। कुछ पर्याय शब्द, चाँद, इसके बहुत सारे पर्याय शब्द हो सकते हैं। कुछ यहाँ आपके सामने हैं, कुछ आप भी खोजने की, कम से कम इतने ही और खोजने का प्रयास कीजिए आप। चाँद को हम शशि कहते हैं, राकेश कहते हैं, चंद्रमा तो कहते ही हैं। ज़िक्र अर्थात वर्णन, उल्लेख, किसी बात का हवाला देना। आघात अर्थात चोट, प्रहार या मार। ऊष्मा, गर्मी, तपन, ताप, तपिश, अंतरंग, घनिष्ठ या अंदरूनी या आंतरिक। आप कम से कम तीन तीन और पर्याय शब्द आप खोजिए। ये कुछ आपके भाषा अध्ययन के में अभ्यास के लिए आपको कुछ प्रश्न दिए गए थे, आपकी पुस्तक में है ये। हम तुम्हें स्टेशन तक छोड़ने जाएँगे, इसका एक नकारात्मक वाक्य बनाना है। बच्चों, नकारात्मक वाक्य आपके लिए नया नहीं है। हम इसका एक नकारात्मक वाक्य बनाते हैं। हम तुम्हें स्टेशन तक छोड़ने जाएँगे, इसका नकारात्मक वाक्य बनाना होगा तो हम बोलेंगे हम तुम्हें स्टेशन तक छोड़ने नहीं जाएँगे, ठीक है ना। अगला है, किसी लॉन्ड्री पर दे देते हैं, जल्दी धुल जाएँगे, प्रश्नवाचक वाक्य। लॉन्ड्री, किसी लॉन्ड्री पर दे देने से क्या जल्दी धुल जाएँगे? और भी कई तरह से प्रश्नवाचक, इस वाक्य को प्रश्नवाचक बनाया जा सकता है। सत्कार की ऊष्मा समाप्त हो रही थी, इसको भविष्यत काल में कहना है। सत्कार की ऊष्मा समाप्त हो जाएगी। अगला एक वाक्य है, इनके कपड़े देने हैं, स्थान सूचक प्रश्नवाची, अर्थात प्रश्न भी रहेगा लेकिन स्थान भी होना चाहिए, स्थान के बारे में ही प्रश्न होना चाहिए। इनके कपड़े देने हैं, कई प्रकार से कह सकते हैं। क्या इनके कपड़े देने हैं, ये भी कह सकते हैं। इनके कपड़े कहाँ देने हैं, इनके कपड़े क्यों देने हैं, और भी कई प्रकार से इसका प्रयास कर सकते हैं। एक वाक्य है, कब तक टिकेंगे ये, इसको नकारात्मक बनाना है। कब तक टिकेंगे ये, आप प्रयास कीजिए, कई प्रकार से हो सकता है, कुछ प्रयास आप करें। कुछ ऐसे कथन हैं जिनको मैंने यहाँ पे लिया है। अंदर ही अंदर कहीं मेरा बटुआ कांप गया, अर्थात लेखक को कहीं ना कहीं बोध हुआ कि उस अतिथि के यहाँ पर रहने से उसके बटुओ, बटुए पर एक अतिरिक्त बोझ पड़ने वाला है, जिस बोझ को उसका बटुआ बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, है कि नहीं।
एक और वाक्य है, अतिथि सदैव देवता नहीं होता, वह मानव और थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकता है। बहुत अच्छा कथन है ये, इस पर आप प्रयास कीजिए। लोग दूसरे के होम की स्वीटनेस को काटने न दौड़ें, अर्थात क्या है, दूसरे के घर में जो सुख शांति है उसको भंग न करें, कुछ इस तरह का आशा है इसमें। मेरी सहनशीलता की वह अंतिम सुबह होगी, अर्थात सहनशीलता की सारी सीमाएँ पहले ही पार कर चुका है लेखक। मेरी सहनशीलता की वह अंतिम सुबह होगी, अर्थात उसके बाद मैं सहनशील नहीं रहूँगा। एक और है, एक देवता और एक मनुष्य अधिक देर साथ नहीं रहते। ये तो खैर सत्य है, फिर भी एक देवता और एक मनुष्य अधिक देर साथ नहीं रहते, यहाँ पे इस कथन का अर्थ क्या था? क्योंकि अतिथि को देवता कहा गया है और जो आतिथ्य दे रहा है, मेहमान नवाजी कर रहा है, लेखक ने उसको मनुष्य कहा है, तो कहा है कि देवता तो वही अच्छे होते हैं जो दर्शन दे करके चले जाएँ। कुछ प्रश्न हैं अभ्यास के लिए, ये आपको करने हैं। सत्कार की उष्मा समाप्त होने पर क्या हुआ? आप पूरे निबंध को पढ़िए, वहाँ पर स्पष्ट रूप से आपको मिल जाएगा। लेकिन मेरा ये सुझाव है, उसको पढ़ने के बाद आप अपनी भाषा में इसे लिखने का प्रयास करें। अगला है, लेखक अतिथि को कैसी विदाई देना चाहता था? एक शब्द में तो जो निबंध में लिखा है, भावभीनी विदाई देना चाहता था, लेकिन मैं चाहता हूँ आप इसको विस्तार से लिखें। इन प्रश्नों का उत्तर आप थोड़ा विस्तार से लिखें। कौन सा आघात अप्रत्याशित था और उसका लेखक पर क्या प्रभाव पड़ा? इसी प्रकार संबंधों का संक्रमण संक्रमण के दौर से गुजरना, इस पंक्ति से आप क्या समझते हैं? विस्तार से बताइए। मैं थोड़ा सा आपको इशारा कर देता हूँ। संबंधों का संक्रमण के दौर से गुजरना, इस पंक्ति से क्या समझते हैं? कौन से संबंध? यहाँ पर जो एक अतिथि के आने से एक उत्साह था मेज़बान के मन में, उसके परिवार में, उन्होंने पुरानी बातें की, काफ़ी गपशप की, हँसी ठठाका किया, पुराने समय की बातें की, हर चीज़ों पे चर्चा की, हर क्षेत्र से चर्चा की, हर क्षेत्र को उन्होंने कहीं ना कहीं स्पर्श किया। इतने अच्छे संबंधों से वहाँ तक पहुँचना कि लेखक एक पुस्तक पढ़ रहा है और अतिथि जो है वो एक तरफ बैठ के फिल्मी पत्रिका पढ़ रहा है।
मतलब कितनी उदासीनता आ गई है दोनों के बीच में। इस संबंध के इस दौर के गुजरने को हम बोलते हैं संबंधों का संक्रमण। ठीक है? अंत में बच्चों, आपके सामने मैंने एक फोटोग्राफ रखी है शरद जोशी जी की और इनके, इनकी रचनाओं पर शंकर दयाल शर्मा जी ने एक कमेंट लिखा था, वो भी आपके सामने रखा है। और जब भी हम कोई पाठ पढ़ें, उसके लेखक के बारे में जानने का प्रयास करें और कम से कम कुछ रचनाएँ और पढ़ें हम। उससे क्या होता है, हमारा अध्ययन का जो क्षेत्र है वो विस्तारित होगा, हमारी भाषा में परिमार्जन होगा, हमारी भाषा काफ़ी धनी हो जाएगी, एक रिचनेस आएगी भाषा भाषा में हमारे, और हम लिखने के बहुत सारे प्रयोग भी कर पाएँगे। मुझे आशा है यह पाठ आप लोगों को पसंद आया होगा। आप लोगों ने इस पाठ का पूरा रसास्वादन किया होगा। बार बार पढ़ें, शरद जोशी की और भी रचनाएँ पढ़ें, और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी लिखने के अपने प्रयास को जारी रखें। आने वाले टाइम में, आने वाले समय में बहुत से अच्छे व्यंग्यकार, अच्छे उपन्यासकार, नाटककार आप लोगों में होंगे। आशा है आप लोगों की पीढ़ी भी बहुत अच्छे साहित्यकार को जन्म देगी। तब तक के लिए धन्यवाद। धन्यवाद बच्चों।